Hey hello, welcome back to new HD Unite Gamer YouTube channel. मैं हूं दोस्त का HD power लेकर आ चुका हूं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मजेदार वीडियो। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले Cinderace के BUILD TIPS AND TRICKS के बारे में। और गाइस मैं आपको इस वीडियो में Cinderace की ये गलतियाँ भी बताऊंगा जो आपको नहीं करनी चाहिए गाइस। और इस वीडियो में हम लोग Cinderace के फुल बात करेंगे कि आपको उसमें कौन से अटैक्स लेने चाहिए, क्या मैं अपनी कुछ पर्सनल टिप्स भी बताऊँगा। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे बड़ी गलती जो आप Cinderace के साथ करते हो गाइस, आप उससे शॉर्ट रेंज में खेलते हो गाइस। अगर आप Cinderace के साथ शॉर्ट रेंज में फाइट करेंगे गाइस तो सामने वाला आपको आराम से मार देगा गाइस, क्योंकि Cinderace का जो है वो एंड्योरेंस बहुत कम है गाइस। उसका ऑफेंस तो बहुत है लेकिन उसका एंड्योरेंस जो है वो बहुत कम है गाइस। इसलिए अगर सामने वाला पोकेमॉन के साथ अगर आप शॉर्ट रेंज फाइट करते हो गाइस तो आपको ईजिली उधर ही मार देगा गाइस। इसलिए आप एक डिस्टेंस मेंटेन करके खेलोगे Cinderace का। आप जितना डिस्टेंस मेंटेन करके खेलोगे ना गाइस, आप Cinderace के साथ उतना ही अच्छा खेलने लग जाओगे। सो गाइस स्टार्टिंग होती है लेवल 1 से, और लेवल 1 पे आपको 3 अटैक मिल जाते हैं गाइस। एक तो बेसिक अटैक, एम्बर और लो स्वीप। बेसिक अटैक जो है गाइस वो काइंड ऑफ बॉल है जो स्कॉरबनी अपने पैर से किक करता है गाइस, और उसका डैमेज भी काफ़ी अच्छा है गाइस। और उसको जो रेंज दी है ना गाइस वो काफ़ी हाई दी गई है, मतलब बेसिक अटैक Cinderace को जो रेंज दी है वो काफ़ी हाई गाइस, और Cinderace के डैमेज भी है ना गाइस वो काफ़ी अच्छे है गाइस। और बेसिक अटैक का जो गाइस हमेशा अगर आप तीसरा क्लिक करोगे ना गाइस तो तीसरे क्लिक में जो है ना गाइस एनिमी को काफ़ी अच्छा डैमेज पड़ता है गाइस। और इससे जो है ना गाइस स्कॉरबनी को काफ़ी हाई मतलब एडवांटेज मिल जाता है गाइस। और जो Cinderace का सेकंड अटैक है गाइस वो है एम्बर, और एम्बर भी एक काइंड ऑफ बॉल ही फेंकता है गाइस, और वो बेसिक अटैक जैसा है गाइस, लेकिन उसका जो डैमेज है guys basic compare to the basic attack वो काफ़ी अच्छा है गाइस। और गाइस उसका तीसरा अटैक आ जाता है लो स्वीप। लो स्वीप एक काइंड ऑफ डैश है गाइस जो एनिमी को पड़ता है, और उसका ज़्यादा डैमेज नहीं है गाइस। उसको आप सिर्फ एक मतलब अगर एनिमी से आप डिस्टेंस मेंटेन करने जाते हो, एनिमी आपके काफ़ी क्लोज आ गया गाइस, तो उसे डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए आप उसे थोड़ा दूर जा सकते हो गाइस। आप उसमें उतना ही यूज़ कर सकते हो, ज़्यादा यूज़ नहीं है उसमें। अगर आप अटैक करने जाओगे, मतलब आप सोचोगे कि गाइस पहले मैं लो स्वीप मारता हूँ उसके बाद एम्बर या बेसिक अटैक आता हूँ, ऐसा नहीं गाइस, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर, क्योंकि गाइस मैंने पहले ही बता चुका हूँ गाइस कि Cinderace का जो है गाइस एंड्योरेंस काफ़ी लो है गाइस। ऑफेंस उसका काफ़ी है लेकिन एंड्योरेंस जो है उसको काफ़ी कम है गाइस। तो वह जैसे Cinderace अपना लेवल 7 पे आ जाते हैं उसके अनलॉक हो जाते हैं दो नए स्पेशल अटैक, एक तो है पायरोबॉल और ब्लेज किक। तो हम लोग पहले बात कर रहे थे पायरोबॉल के बारे में। तो पायरोबॉल भी एक बहुत कूल अटैक है, हमारे लिए कूल और एनिमी के लिए हॉट है गाइस। मतलब पायरोबॉल भी काफ़ी अच्छा अटैक है गाइस। और ये काइंड ऑफ मतलब Cinderace अपने पैर से एक आग का गोला तैयार करता है और गाइस फेंक देता है एनिमी के मुंह पे, और एनिमी उधर ही गिर जाता है गाइस। उसकी एचपी काफ़ी ड्रेन हो जाती है गाइस, मतलब काफ़ी ड्रॉप हो जाती है, और इसका काफ़ी फ़ायदा होता है गाइस Cinderace को। और ये भी गाइस मिड रेंज और लॉन्ग रेंज का अटैक है गाइस।
और इसका दूसरा अटैक जो है गाइस वो है ब्लेज किक। और ब्लेज किक गाइस मतलब एक काइंड ऑफ मतलब एनिमी को किक मार के गाइस वापस उसी प्लेस पे आ जाता है अपोजिट। तो गाइस ये एकदम मतलब अजीब ही अटैक है गाइस, मतलब Cinderace के हिसाब से। तो गाइस Cinderace जो है गाइस उसको डिस्टेंस मेंटेन और लॉन्ग डिस्टेंस में खेलना चाहिए। और ये अटैक गाइस मतलब एनिमी को क्लोज रेंज जाके डैमेज दे के वापस पीछे आता है। और ये गाइस मेरे को अच्छा नहीं करूँगा, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप ये अटैक लो, लेकिन आप जो चाहे तो ले सकता है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पायरो बॉल के साथ ही जाए। सो ये लेवल 8 पे अनलॉक हो जाते हैं दो नए अटैक गाइस, फेंट और फ्लेम चार्ज। तो सबसे पहले बात करते हैं फेंट के बारे में। तो फेंट गाइस एक काइंड ऑफ बफ है गाइस जो एनिमी को गाइस एनिमी के अटैक को डॉज करता है गाइस। और फेंट जो है काफ़ी अच्छा अटैक है गाइस, क्योंकि ये गाइस आपकी HP है ना गाइस 45% तक इंक्रीज कर देता है गाइस। और गाइस ये इस अटैक से आप काफ़ी मतलब एडवांटेज ले सकते हो, मतलब आपको पता ही है गाइस एंड्योरेंस काफ़ी कम है गाइस आपके, तो आप इससे काफ़ी एडवांटेज ले सकते हो फेंट से। तो गाइस हमारा दूसरा अटैक जो है वो फ्लेम चार्ज। और फ्लेम चार्ज भी काफ़ी अच्छा है गाइस, मतलब ये काइंड ऑफ डैश है गाइस जो एनिमी को पड़ता है और उसकी HP जो है काफ़ी ज़्यादा ड्रेन हो जाती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो जाती है गाइस। और ये गाइस ये अटैक काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है गाइस टेलॉन फ्लेम के फ्लेम चार्ज है गाइस। और इससे गाइस आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिलता है, लेकिन इतना नहीं, क्योंकि गाइस इस आपके पास पहले से ही अच्छा अटैक पायरो बॉल है, तो आपको इस अटैक की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। लेकिन गाइस मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन लोगे गाइस तो आपको फेंट ही लेना चाहिए क्योंकि आपके पास इतना अच्छा अटैक है पायरो बॉल। और गाइस अगर आप फेंट लेते हो गाइस तो उससे आपकी मतलब आपको एडवांटेज मिलेगा एंड्योरेंस का गाइस आपकी, क्योंकि आपके पास पहले एंड्योरेंस कम है गाइस, और उससे आपकी 45% HP भी गाइस बढ़ जाती है गाइस, आपको बफ मिलता है गाइस, आप एनिमी के अटैक को डॉज कर सकते हो गाइस। गाइस आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज है गाइस। सो इस लेवल 9 के बाद अनलॉक हो जाता है आपका यूनाइट मूव। और गाइस इसका जो यूनाइट मूव है ना गाइस, Cinderace का यूनाइट मूव गाइस इतना तगड़ा है ना गाइस, मतलब इतना बड़ा आग का गोला गाइस, इतना मस्त स्टंट मार के फेंकता है, मतलब रोनाल्डो ने जैसे मतलब किक मारा था ना गाइस, उसी से सिमिलर वैसा ही लगता है गाइस। और मुझे काफ़ी पसंद है इसका यूनाइट मूव गाइस। और इसका यूनाइट मूव में गाइस खास बात यह है गाइस इसका डैमेज भी काफ़ी हाई है और ये काफ़ी लॉन्ग रेंज, मतलब इतने मतलब का अपने बेस से गाइस मतलब इससे यूनाइट मूव करेगा ना गाइस, मतलब दूसरे बेस पे गाइस मतलब एनिमी को लग जाएगा गाइस, इतना तगड़ा यूनाइट मूव है गाइस। सो गाइस लेवल 10 के बाद तो आपको पता ही गाइस आपके दोनों अटैक जो स्पेशल अटैक्स है वो दोनों बूस्ट हो जाएगी गाइस, उनका कूल डाउन टाइम है गाइस वो थोड़ा कम हो जाएगा गाइस। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही गाइस। और मैं आपको जो पर्सनल सजेशन दूंगा गाइस कि आपको पायरोबॉल, फेंट और यूनाइट मूव गाइस तो है ही गाइस, और बेसिक अटैक्स आप इनके साथ चलोगे ना गाइस तो आपको गाइस सच में गाइस सारे मतलब जो एनिमी है ना गाइस वो अपने घुटने पहले ही टेक देंगे गाइस। तो गाइस चलो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करना गाइस। मैं ऐसे वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।